मैं लीला देवी, पुत्री परशुराम, अपने और कई अधिकारी के सम्मुख यह वचन देती हूँ कि मेरा पति हमें पढ़ने के लिए दिल्ली भेज रहा है। अगर मैं कोई नौकरी पाती हूँ तो मैं अपने पति को धोखा नहीं दूंगी और हमेशा उसके साथ रहूंगी। अगर मैं इन बातों के खिलाफ जाती हूँ तो अपने पति को 1 करोड़ रुपए जुर्माने के रूप में अपने पति को दूंगी। शादी का ये शपथ पत्र इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस शपथ पत्र को लोग ज्योति मौर्य मामले से जोड़ रहे हैं और पक्ष विपक्ष में खड़े होकर एक दूसरे के सवालों का जवाब दे रहे हैं। दरअसल पीसीएस अधिकारी ज्योति मौर्य अपने पति सफाई कर्मी आलोक मौर्य को छोड़ने को लेकर सोशल मीडिया पर लोगों के गुस्से का शिकार हो रही हैं। ज्योति मौर्य के समर्थन और विरोध के बीच सोशल मीडिया पर मीम्स की भी भरमार है। साथ ही ऐसी भी खबरें सामने आ रही हैं कि पतियों ने प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रही अपनी अपनी पत्नियों को वापस बुला लिया है, क्योंकि उनके मन में डर है कि कहीं उनकी पत्नियां भी ज्योति मौर्य की तरह पढ़ लिख कर उन्हें छोड़ कर ना चली जाएं। इस बीच सोशल मीडिया पर यह शपथ पत्र भी वायरल हो गया, जिसमें साफ तौर पर लिखा है कि अगर मैं कोई नौकरी पाती हूँ तो मैं अपने पति को धोखा नहीं दूंगी और हमेशा उसके साथ रहूंगी। अगर मैं इन बातों के खिलाफ जाती हूँ तो अपने पति को 1 करोड़ रुपए जुर्माने के रूप में दूंगी। ज्योति मौर्य केस के सामने आने के बाद इस शपथ पत्र का वायरल होना सीधे तौर पर इस केस के साइड इफेक्ट के तौर पर भी देखा जा रहा है। आपको बता दें कि ज्योति मौर्य एसडीएम और उनके पति आलोक मौर्य के बीच चल रहे इस विवाद के बीच सोशल मीडिया पर यूजर्स तरह तरह के मीम्स बनाकर कमेंट कर रहे हैं। इतना ही नहीं, ज्योति मौर्य विवाद पर कुछ लोग रील्स बनाकर महिलाओं को ना पढ़ने देने का संदेश भी दे रहे हैं, तो कोई पति पत्नी के रिश्ते पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहा है।